HUL के नंबर आ गए, आप इसको फुल स्क्रीन ले आइए। बाईस रुपए का डिविडेंड है, ये तो हो गया तय, ये तो फिक्स है, इसमें कोई डिबेट नहीं है, कोई अच्छा क्या बुरा कुछ नहीं होता। ये बाईस रुपए का तो आपका डिविडेंड हो गया जो कि इन्वेस्टर्स को मिलेगा। अब हम कुछ कुछ और पॉइंट्स पे आते हैं कि इसके इसके रेवेन्यू कितने, इसकी प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है। देखिए इसका पच्चीस सौ बावन करोड़ रुपए के आसपास का नंबर आया Profit का। मार्केट इतना ही सेंस कर रहा था कि 2500 प्लस करोड़ रुपए के आसपास का नंबर आएगा, तो प्रॉफिटेबिलिटी इनलाइन लगती है, कोई खराब नहीं लग रही। इतना ही उम्मीद मार्केट करके बैठा था कि करीब 2550 करोड़ रुपए के आसपास का नंबर इसमें आपको आता हुआ दिखेगा। एक दो पॉइंट जो और चीजें आ रही है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। इसका रेवेन्यू और इसका Margin, टिपिकली HUL के अंदर Margin बहुत इंपॉर्टेंट होता है और हम इस पे अभी चर्चा करेंगे। Sunny Agarwal इस बीच मेरे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे जरा जो नंबर्स आए मैं वो बता देता हूं आपको। एक और बात, चौदह हजार करोड़ रुपए का कंपनी ने इस बार का Profit रेवेन्यू भी दर्ज किया है, जो कि लग रहा है कि स्लाइटली थोड़ा कम है। Profit इनलाइन दिख रहे हैं, रेवेन्यू स्लाइटली थोड़ा सा कम आ रहा है। बाईस रुपए का डिविडेंड है, जो रेवेन्यू आया है यानी कि आय आई है वो चौदह हजार करोड़ प्लस है और हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पंद्रह हजार प्लस करोड़ इसके नंबर आते हुए दिख सकते हैं। रही बात Margin वगैरह की, वो जैसी मेरे पास आएंगे वैसे मैं आपके पास वापस से आऊंगा। सनी इस बीच मेरे साथ जुड़ चुके हैं। सनी, फर्स्ट रिएक्शन नंबर्स पे, आपको नंबर स्लाइटली कमजोर लग रहे हैं
या थोड़े से I mean अनुमान से थोड़े कमजोर नंबर लग रहे हैं, जैसा अगर मैं ब्रॉड लाइन नंबर देखता हूं तो। बट मुझे इसमें थोड़ा सा अंदर जाकर के दो चीज डेफिनेटली ट्रैक करनी होगी कि क्या वॉल्यूम ग्रोथ रही है कंपनी की, और दूसरी चीज क्या Margin रहे, specially on the detergent business and जो पर्सनल प्रोडक्ट बिजनेस है, ये दो सेगमेंट में क्या Margin रहे। तो ये एक बार ये नंबर आने के बाद हम लोग इसमें एक फर्म व्यू बना पाएंगे। अदरवाइज एक हल्का सा डिसअपॉइंटमेंट लग रहा है कि बट ओवरऑल इतना भी आई मीन निगेटिव नंबर नहीं है कि स्टॉक यहाँ से कोई बहुत ज्यादा करेक्ट हो जाएगा। अल्टीमेटली Margin गाइडेंस और आगे जाके उनका जो
तो सनी, एक मैं ना Margin वाला पॉइंट आपको बता देता हूँ। हाँ हाँ, नहीं नहीं, आप, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, आप जाके बिल्कुल चेक करना, लेकिन आपको मैं Margin की थोड़ी हेल्प कर देता हूँ। एक्चुअली मैं मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था कि चौबीस परसेंट के Margin आएंगे, Margin आए साढ़े तेईस परसेंट के, तो ज़्यादा मिस नहीं है, आधे परसेंट का मिस है, बट एफएमसीजी के लिए आधा परसेंट भी बहुत होता है। ये एक वैल्यू एडिशन मैं आपके लिए Margin के लिए और कर देता हूँ। सर प्रॉफिटेबिलिटी जो अनुमान था ना छब्बीस सौ प्लस करोड़ का, उससे कम है। चौदह हज़ार करोड़ रुपए की आय है, वहां से थोड़ा कम है। इसके अलावा जो एबिटा, जिसको हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स कहते हैं, वो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि छत्तीस सौ प्लस करोड़ आएंगे, वो भी चौंतीस सौ आए हैं। तो एबिट के फॉर्म में कामकाजी मुनाफा, मुनाफा, आय और Margin, सब में कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा प्रेशर दिख रहा है। आप अब कुछ और डीप डाइव करके देखना चाहते हैं तो वो भी आप बिल्कुल देख के बताइएगा सर।
हाँ, इसमें एक वॉल्यूम ग्रोथ के नंबर हैं आपके सामने?
नहीं, अभी मेरे पास वॉल्यूम ग्रोथ नहीं, लेकिन जैसे आएगी मैं वो भी आपके लिए ऐड कर दूंगा। लेकिन जो मैंने चार फेजेस आपको बताए अभी, एबिट, Profit, रेवेन्यू और Margin, इस फ्रंट पे तो आप इसको मार्क्स अच्छे नहीं देने जा रहे हैं ना सर?
जी जी जी, माइनर डिसअपॉइंटमेंट है डेफिनेटली, जो स्ट्रीट एक्सपेक्टेशन है उससे माइनर डिसअपॉइंटमेंट है based on the broad line number.
ओके, ठीक है सर। एक आ, मैं आपसे जैसे जैसे मेरे पास नंबर आ जाएंगे कि इसका होम केयर वगैरह के सेगमेंट कितने हैं, beauty personal care revenue growth वगैरह कितनी है, तो एक बार मैं वापस से लौटूंगा। लेकिन आप मेरे को प्राइस के हिसाब से इस समय ये बता सकते हैं, शेयर अभी जो चल रहा है चौबीस सौ सत्तर रुपये के आसपास, इसमें कितना स्विंग आ सकता है ये पोस्ट नंबर्स?
हाँ, डेफिनेटली एक माइनर डिसअपॉइंटमेंट के बाद एक हल्का सा डीप जैसे हम अभी देख रहे हैं स्टॉक प्राइस में, बट मुझे नहीं लगता है कि स्टॉक में कुछ बहुत ज्यादा गिरावट आएगी, क्योंकि अगर मैं थोड़ा सा लंबा नजरिया रखता हूँ लुकिंग एट जिस तरह से रॉ मटेरियल प्राइसेस करेक्ट हुए हैं, जिसका पूरा बेनिफिट शायद ये क्वार्टर में नहीं दिख रहा है, मे बी अगले क्वार्टर में रिफ्लेक्ट होना चाहिए। एक बार मैनेजमेंट की कमेंट्री सुनेंगे तो पूरा पिक्चर क्लियर होगा। तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ से कोई बहुत बड़ा डीप आएगा स्टॉक, स्टॉक में कोई करेक्शन आएगा। हालांकि अपसाइड के लिए डेफिनेटली एक मैनेजमेंट कमेंट्री का हमें वेट करना चाहिए, कितना अपसाइड है वो एफ वाई ट्वेंटी फोर का आउटलुक सुन करके देन हम लोग आगे का व्यू बना सकते हैं। मीनवाइल मैं न्यूट्रल अप्रोच लेना चाहूंगा एज ऑफ now HUL में।
हाँ डन। अभी ठीक है, अभी आपने वॉल्यूम ग्रोथ के बारे में से चर्चा कर रहे थे, मेरे को जो मेरी टीम ने भेजा है वो ये है कि करीब पाँच परसेंट के आसपास की इस बार का वॉल्यूम ग्रोथ है डोमेस्टिक फ्रंट पे। हाँ, और मार्केट इतना एक्सपेक्ट कर रहा था कि पाँच से छः परसेंट के आसपास होगी, तो वॉल्यूम ग्रोथ में कुछ आ, आपको ठीक लग रहा है? पाँच से छः का ही अनुमान था एक्चुअली में, ये डोमेस्टिक वॉल्यूम ग्रोथ की मैं बात बोल रहा हूँ जो कि करीब पाँच परसेंट है, हालांकि चैलेंजिंग है।
हाँ, तो वॉल्यूम ग्रोथ तो इन लाइन है, तो बेसिकली बिजनेस फ्रंट में कोई दिक्कत नहीं है। या
हम्म,
तो जो भी है बेसिकली जो रॉ मटेरियल
ठीक है, तो इसका मतलब आप, आप वॉल्यूम ग्रोथ से आप इसको हम्म,
था करेक्शन का वो शायद ये क्वार्टर में देखने नहीं मिला है।
बोलिए बोलिए सनी, आप बोलिए, आप बोलिए। हम्म, ठीक है, एक चीज जैसे अब मैनेजमेंट की कमेंट्री आ जाएगी तो हम थोड़ा और भी पता कर लेंगे, लेकिन उन्होंने पांच पैरामीटर्स पे इसको सामने रख देते हैं, आपके सामने ग्राफिक्स के जरिए आ जाएगा और इसको जरा फुल स्क्रीन पे लेके आइएगा, क्या खराब है क्या ठीक है मैं आपको बताता चलता हूँ। पहला है Profit, वो आया पच्चीस सौ पचास करोड़ रुपए के आसपास का, मार्केट की उम्मीद थी कि छब्बीस सौ करोड़ आएगा, तो आप इसको क्या बोलेंगे कि ये उम्मीद से कमज़ोर नंबर है Profit के टर्म्स पे, ये हमने लिख दिया आपके लिए बिलो। रेवेन्यू आया इसका करीब चौदह हज़ार प्लस करोड़ रुपए का, मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी कि करीब पंद्रह हज़ार प्लस करोड़ आएगा, तो आपका रेवेन्यू भी बिलो हो गया। एबिटा आया है करीब पैंतीस सौ प्लस करोड़ रुपए का, मार्केट की उम्मीद थी कि छत्तीस सौ प्लस करोड़ रुपए आएगा, तो एबिट भी आपका नीचे हो गया। तो तीन फ्रंट पे, एबिट पे, Profit पे, आय पे, ये नंबर्स ठीक नहीं। एक और पॉइंट है, आते हैं मार्जिन्स पे। मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी कि चौबीस परसेंट के आसपास का Margin आएगा, Margin आया साढ़े तेईस परसेंट। वॉल्यूम ग्रोथ की कितनी उम्मीद थी? वॉल्यूम ग्रोथ की उम्मीद थी करीब पांच से छह परसेंट की वॉल्यूम ग्रोथ आएगी डोमेस्टिक भारत में। जो वॉल्यूम ग्रोथ इसकी आई है वो आई है पांच परसेंट, तो इस फ्रंट पे वो ठीक है।
हमने सनी से दो क्वेश्चन पूछे। पहला ये क्वेश्चन पूछा कि क्या ये नंबर्स कैसे हैं, उन्होंने कहा हाँ ये स्लाइटली डिसअपॉइंटिंग नंबर है, लेकिन वॉल्यूम ग्रोथ वो ठीक मानते हैं। तो एक पॉजिटिव सामने, चार नेगेटिव आपके खड़े हैं, एक पॉजिटिव खड़ा है सामने। फिर हमने उनसे ये पूछा कि क्या इस शेयर के अंदर आपको लग रहा है कि थोड़ा और गिरावट आएगी? उन्होंने कहा कि अभी थोड़े मैनेजमेंट की कमेंट्री और आ जाए, उसके बाद हम चेक कर लेते हैं कि कितनी इसके अंदर आ सकती है। आप सनी जरा हमारे साथ जुड़े हुए वापस से, एक पॉइंट मेरे को और उनसे पता करना है। सनी, ये रिजल्ट्स को देख के ऐसा लग रहा है कि ये जो कॉस्टिंग वाला प्रेशर है ये इसी नंबर्स के साथ है या फिर अगले क्वार्टर के अंदर भी ये चैलेंजिंग एटमॉस्फेयर रहेगा?
हाँ, मुझे नहीं लगता है कि अगले क्वार्टर में चैलेंजिंग एटमॉस्फेयर होना चाहिए, क्योंकि क्या होता है कि जब भी रॉ मटेरियल में कोई प्राइस का आ, आ, कट कट होता है because of correction in crude oil price या जो भी उसके की इनपुट रॉ मटेरियल है, कभी-कभी उसका पूरा बेनिफिट इमीडिएटली नहीं देखने मिलता है। तो इट, इट मे हैपन कि मैनेजमेंट हमें ये कहे कि मे बी फर्स्ट क्वार्टर में जो कि one Q F Y twenty four है उसमें पूरा benefit lower raw material price का आ, देखने मिलेगा और देन जो मार्जिन है रिलेटिवली बेटर हो जाएंगे क्यू ऑन क्यू बेसिस पे वन क्यू में।
ठीक है सनी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच ये बताने के लिए। हालांकि शेयर रिएक्शन इसलिए भी नहीं दे रहा आपको पॉजिटिव क्योंकि आपको पता ही है कि नंबर्स ठीक नहीं है, इसलिए बाकायदा डेज लो पे आसपास अभी आके आपको HUL का शेयर ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। एक बार जरा प्राइस भी लेके आइएगा और जो नंबर है वो तो हमने ग्राफिक्स के जरिए आपके सामने रख ही दिए हैं। तो कुल मिला के HUL के नंबर नेस्ले और टाटा कंज्यूमर्स के बाद और तीसरी बड़ी कंपनी थी एफएमसीजी जिसके नंबर इस तरह से हैं। नेस्ले के नंबर सॉर्ट ऑफ इनलाइन थे, इसलिए ज़्यादा बड़ा रिएक्शन आया नहीं, थोड़ा पहले चला भी हुआ था। टाटा कंज्यूमर्स नंबर से पहले चला हुआ था, नंबर्स ज़्यादा खराब नहीं थे। तीसरी बड़ी कंपनी HUL, नंबर्स ने स्लाइटली डिसअपॉइंट किया है। अमूमन चार पांच चीजें देखी जाती हैं, पहला वॉल्यूम ग्रोथ, दूसरा मार्जिन, तीसरा एबिट, प्रॉफिट, रेवेन्यू। ये पांचों चीजों पे नंबर एक्साइटेड नहीं है, ये चीज है, इसलिए मार्केट का रिएक्शन थोड़ा स्टीप है और करीब दो परसेंट के आसपास का कट लग चुका है। ये जब नंबर आए थे करीब सवा परसेंट टूटा हुआ था। HUL ध्यान रखिए थोड़ा वेटेज रखता है इंडेक्स पर भी। अगर बड़ी कंपनीज के नंबर्स में कहीं भी थोड़ी भी दिक्कत रहेगी तो मार्केट थोड़ी पनिशमेंट दे सकता है, जो भी HUL को दिख रही होगी आपकी स्क्रीन पर। ये हमने नेस्ले और HUL का कंपैरिजन भी आपके सामने रख दिया। ये पोस्ट नंबर्स के बाद का आज आज का सिर्फ ट्रेंड है। अगर आप एक काम कर सकते हैं, HUL का टाटा कंज्यूमर्स के साथ भी डाल दीजिए, हालांकि इसका सीधा पीयर नेस्ले नहीं है, टाटा कंज्यूमर्स के साथ भी डालेंगे तो आपको थोड़ा और फर्क दिख जाएगा। लेकिन कुल मिला के सारी बात लबोलबाब यही है कि नंबर उतने ठीक नहीं दिख रहे HUL के जितने आ, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आ जाने चाहिए। ये टाटा कंज्यूमर्स और HUL का भी हमने व्यू पॉइंट आपके सामने रख दिया। ये रिसेंटली है क्योंकि दो दिन पहले टाटा कंज्यूमर्स के नंबर आए, इसलिए आपको ज़्यादा फर्क नहीं दिखेगा। अब आपको HUL ने एक डिप दिखाया है, ये जो ब्लू कलर की लाइन है वो नीचे थी। आगे।